तो हमारे पास प्रॉब्लम है जी points dividing join of two points in given ratio. किस तरह से जी? Find the coordinates of point R X Y which divides the line segment PQ joining the two points P and Q in the ratio five ratio seven. क्या मतलब हुआ? मैं रफली आपको एक स्केच बना के दिखा दूं जिससे आपको क्वेश्चन समझ आ जाएगा। ठीक है, ये हमारे पास फर्ज कर लें ये वाई एक्सिस है और ये हमारे पास ये हमारे पास एक्स एक्सिस है। ठीक है, बल्कि हमारे पास ये मौजूद भी होगा, हम इसी को कॉपी कर लेते हैं। चले जैसे ये हमारे पास मौजूद है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन हमारे पास क्या है। देखें क्वेश्चन ये है, दो पॉइंट्स हैं, जैसे पॉइंट P है वन टू पे है तो x1 और y2, इसका मतलब है एक पॉइंट यहाँ पे आप ड्रॉ कर दें, ये पॉइंट है P और पॉइंट Q कितना है थ्री फोर, थ्री और फोर, इसका मतलब है आप थ्री और फोर से अगर आप देखें तो ये पॉइंट ऑलमोस्ट बनता है। चलें यहाँ पे पॉइंट कर लें, ये पॉइंट है Q, ठीक है, ये पॉइंट है Q। इनको अगर आप ज्वाइन कर दें इस तरह से, ठीक है, ज्वाइन कर दें इस तरह से, ठीक है। अब ये पॉइंट पी क्यू, ये वो लाइन सेगमेंट है जिसकी बात करें, लाइन सेगमेंट पी क्यू। अब एक पॉइंट है आर एक्स वाई जो इनके इन बिटवीन, यानी बिल्कुल सेंटर में नहीं बात कर रहा, इन बिटवीन का मतलब है पी और क्यू के दरमियान कहीं मौजूद है। इस तरह से मौजूद है कि वो पी और क्यू को किस रेशो में तकसीम करता है, फाइव रेशो सेवन में। मतलब अगर आप ये देखें तो ये हाफ, ये बनता है हाफ पॉइंट, ठीक है, पी से क्यू तक ये बनता है हाफ वाला पॉइंट, यानी मिड पॉइंट बनता है ऑलमोस्ट, अगर मैं रफली आइडिया मारूं, गेस करूं, ठीक है, और यानी एस्टिमेट कर रहा हूं, मैं अंदाजा लगा रहा हूं, तो फाइव रेशो सेवन इसका मतलब है अगर इसके फाइव पार्ट हैं तो इसके सेवन पार्ट हैं, ठीक है, यानी पी से आर तक कोई भी आर जो पॉइंट है, फर्ज करें मुझे लग रहा है कोई पॉइंट कहीं यहाँ पे होगा, वो पॉइंट कहीं यहाँ पे होगा, ये पॉइंट है जी आर एक्स वाई, ठीक है, आर एक्स वाई। अब ये पॉइंट कितना होगा, जाहिर है हमारे पास मिड टर्म फार्मूला है, उसके मुताबिक हम कर सकते हैं। मैंने वैसे गेस कर दिया कि पॉइंट तकरीबन यहाँ पे होगा। अब हम देखते हैं, और मैंने कैसे अंदाजा लगाया, चूंकि फर्स्ट जो पार्ट है यानी पी से आर तक डिस्टेंस कम है और पी से आर से क्यू तक डिस्टेंस जो है वो ज्यादा है, आर से क्यू तक डिस्टेंस जो है वो ज्यादा है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि किस तरह से, अब ये जो रेशो गिवन है, जाहिर है ये हमारे पास एम वन है, एम वन कितना है फाइव, एम टू कितना है सेवन, और ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है और ये वाई टू है। तो फार्मूला आप जानते हैं, फार्मूला किसके बराबर होता है, आर एक्स वाई जो होगा, आर एक्स वाई जो होगा वो किसके बराबर होगा, वो होगा जी M one X two plus M two X one divided by M one plus M two, ठीक है। उसी तरह से M one Y two plus M two Y one divided by M one plus M two, ठीक है। चलें जी, ये हमारे पास पॉइंट बन रहा है जिसको हमने अभी मालूम करना है। किस तरह से मालूम कर सकते हैं, देखें एम वन कितना है फाइव, तो फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स टू कितना है three, five multiply by three plus M two कितना है seven, seven multiply by one, seven multiply by one, divide कर देंगे M one plus M two कितना है फाइव प्लस सेवन, ठीक है। इसी तरह से एम वन कितना है फाइव और वाई टू कितना है फोर, तो फाइव को फोर से मल्टीप्लाई किया प्लस एम टू कितना है सेवन, इसको मल्टीप्लाई करा देंगे वाई वन जो कि है टू, ठीक है, तो डिवाइड कर देंगे five plus seven, because M one plus M two तो इतना ही आ जाएगा। अब देखें इसको अगर आप तक हल कर लें, फाइव थ्री ज़र फिफ्टीन और plus seven twenty two, twenty two divided by twelve, ये बनता है twenty two divided by seven five ज़र सेवन फाइव प्लस ट्वेल्व, ठीक है, फाइव फोर ज़र ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस टेन, सॉरी फाइव फोर ज़र, ठीक है, फाइव फोर ज़र ट्वेंटी। पहले हम देख लेते हैं कि हमने यहाँ पे अगर ठीक लिखा है, अब M one Y two, M one five multiply by four, ठीक है, और एम टू वाई वन, ठीक है, एम टू सेवन है और वाई वन कितना है टू, तो फाइव फोर ज़र ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस फोर्टीन कितना हो गया thirty four, thirty four divided by twelve. और अगर आप इसको सिंप्लीफाई कर लें तो ये आपके पास बन जाएगा, ये बनता है सिक्स आर और ये बनता है इलेवन आर, ठीक है, और इसी तरह से ये बनता है सिक्स आर और ये बनता है सेवनटीन आर, ठीक है। तो ये पॉइंट जो हमारे पास आ रहा है वो तकरीबन बन रहा है, यानी इसमें आर एक्स वाई जो आपके पास आ रहा है वो कितना बन रहा है इलेवन बाई सिक्स, यानी एब्सिसा इलेवन बाई सिक्स और ordinate seven by sixteen, seventeen by six. अब अगर इलेवन बाई सिक्स नज़दीक है पॉइंट, यानी वन पॉइंट नाइन समथिंग होगा, तो अगर आप ये देखें तो ये पॉइंट अगर आप देखें तो ये आपको नज़र आ रहा है कि जैसे मैंने पहले गेस किया कि ये पॉइंट कहीं यहाँ पे बनता है, ठीक है, ये पॉइंट कहीं यहाँ पे बनता है। इसी तरह से जो सेवनटीन बाई सिक्स है वो भी थ्री से थोड़ा सा लेस होगा, तो इसका मतलब मेरा आइडिया भी ठीक था, मेरा जो एस्टिमेट था वो भी ठीक था, मैंने थोड़ा सा पॉइंट ऊपर लगा दिया, थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पे आना चाहिए था अगर फिर बात की जाए, लेकिन आ, मैंने जो पॉइंट अंदाजे से निकाला वो भी ठीक था और जो मैंने इस फार्मूला के तहत निकाला वो भी ठीक था। तो इस तरह से आप जो है आप कोई भी आ, रेशो में अगर कोई पॉइंट इंटरनली यानी दरमियान से तकसीम कर रहा हो दो पॉइंट्स को, तो आप उसको फाइंड आउट कर सकते हैं।